हम सब जानते हैं हरी सब्जी खाना कितना ज़रूरी है, खासकर बढ़ती उम्र के बच्चों के लिए। लेकिन बच्चों को हरी सब्जी खिलाना किसी प्रोजेक्ट से कम नहीं है। तो उन्हीं हरी सब्जियों में एक सब्जी है परवल, जो कि खासकर मेरी बेटी को बिल्कुल पसंद नहीं है। उसका नाम सुन के ही वो कोसों दूर भाग जाती है। तो एज ए मदर मैं तो उसे खिलाना ही है, मेरे दिमाग में वो चलता रहता है कि कैसे उसे मैं खिलाऊं, हरी सब्जियां उसके पेट में जाए। तो परवल की एक ऐसी ही रेसिपी, जो एकमात्र ऐसी रेसिपी है जो वो खाती है और बड़े चाव से खाती है, जिसका नाम है parwal bharta. ये एक bengali recipe है, bengali डिश है। परवल यानी bengali में कहते हैं पटोल, तो इसका नाम है potol bata. Bata means paste. तो ये पटोल को पेस्ट करके बनाया जाता है, परवल को पेस्ट करके बनाया जाता है। बहुत सिंपल रेसिपी है और हॉट राइस के साथ ये बहुत अच्छा लगता है। बना के देखिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। और ख़ासकर मुझे लगता है बच्चों को ये बिल्कुल समझ में ही नहीं आएगा, पता ही नहीं चलेगा कि ये परवल खाया है उन्होंने। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ।
potol bata या parwal bharta, इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है परवल लगभग 250 ग्राम। साथ में मैंने लिया है यहाँ पे 8 से 10 कलियाँ लहसुन की और लिया है Onion seed लगभग 1 छोटा चम्मच और साथ में 2 हरी मिर्च और चाहिए यहाँ पे नमक, हल्दी और चीनी। परवल को अच्छे से धो के साफ कर लेना है और इसके एंड्स को काट लेना है इस तरह से। सारे एंड्स मैंने काट लिए हैं। अब इसे मैं प्रेशर कुकर में दे दूंगी बॉईल करने के लिए। इसे हाई फ्लेम में 3 सीटी लगने तक बॉईल करना है।
ये देखिए, ये बॉयल हो गया है। इस तरह से ये सॉफ्ट हो जाएगा। इसे अब छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है और 4-5 कलियां लहसुन के साथ इसे एक पेस्ट बनाना है। याद रखिए, मैंने यहाँ पे छिलका और बीज दोनों नहीं निकाला है, दोनों का एक साथ ही मैं पेस्ट बनाऊंगी। इसका एक महीन पेस्ट बनाना है, बिल्कुल इस तरह। अब कढ़ाई में मैं यहाँ पे सरसों का तेल दूंगी, लगभग 3 बड़े चम्मच। अब दूंगी इसमें Onion seed, जिसे कलौंजी भी कहते हैं या bengali में कहते हैं कालो जीरे। साथ में मैं दूंगी 2 हरी मिर्च, जिसे मैंने स्लाइड स्लिट कर लिया है और बाकी के जो लहसुन थे उसे क्रश कर लिया है, इसे भी मैं दे दूंगी। ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाने पर जो मैंने पेस्ट बनाया है, परवल का जो पेस्ट बनाया है वो दे दूंगी। अब इसे अच्छे से चलाना है, इसे भूनना है। इसमें अब दूंगी नमक, वो अपने स्वाद अनुसार दीजिए। थोड़ी सी हल्दी, बहुत थोड़ी सी लगती है इसमें।
और चीनी। अब इसे अच्छे तरह से भूनना है। जब तक ये अच्छे से भून ना जाए तब तक आपको करछी चलानी है। इसके साइड्स जब छोड़ने लग जाए तो समझ जाइएगा ये अच्छे से भुन गया है और ये तैयार है। इसे भूनने में मुझे लगभग 10 मिनट लगे हैं और ये देखिए अच्छे से भुन गया है ये। अब इसे मैं एक सर्विंग बॉल में निकाल लूँगी। लीजिए, रेडी है parwal bharta, potol bata। इसे ग्रीन चिली के साथ मैंने गार्निश किया है। इसे हॉट राइस के साथ सर्व करें और ज़रूर बनाएं, और बनाने के बाद मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स पे कि कैसा बना है। टिल then bye bye, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे।